दोस्तों अंतरिक्ष्यानों को वायू मंडल से उपर उढना होता है इसलिए वे अपना इंधन एवं ऑक्सीजन लेकर उड़ते हैं जैट विमान में केवल इंधन रहता है जब विमान चलना प्रारंप करता है तो विमान के सरेपर बनिचिद्र से बाहर की वायू इंजन में प्रवेश करती है वायू के ऐक्सीजन के साथ मिलकर इंधन अत्यदिक दबाप पर जलता है जलने से उपण गैस का दाब बहुत अधिक होता है यह गैस वायू के साथ मिलकर पीछे की ओर के जैट से तीविवेक से बाहर निकलती है यद्यपी गैस का द्रव्यमान बहुत कम होता है किंतु तीविवेक के कारण समवेग और प्रतिक्रिया बल बहुत अधिक होता है बायू मंदल के प्रतिरोध को कम करने एवं बायू मंदल के घर्षन से जलकर नश्ठ होने से बचाने के लिए रॉकेट का उपरी भागशन को नुमा बनाया जाता है इसलिए जेट विमान आगे की ओरती व्रिवेक से गतिमान होता है